नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम समाचार पत्रों में प्रकाशित उन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी हैं। इस क्रम में इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि राज्यों की आर्थिक आत्मनिर्भरता से ही सहकारी संघवाद के वास्तविक उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सकता है। कथन की समीक्षा करें। यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है वह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज मुख्य रूप से दो संपादकीय को शामिल किया गया है, जिसमें यह पहला संपादकीय Pandemic Peak इसे लिया गया है the Hindu newspaper से, और इस एडिटोरियल को हम gs paper सेकेंड में गवर्नेंस से जोड़कर देख सकते हैं। वहीं दूसरा एडिटोरियल जिसका शीर्षक है GST not just a federal dispute, इसे लिया गया है इकोनॉमिक टाइम से, और इस संपादकीय को हम gs paper सेकंड में इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट और पेपर सेकंड में इसे हम गवर्नेंस के साथ जोड़कर देख सकते हैं। संपादकीय पर विस्तार पूर्वक हम नजर डालेंगे, लेकिन उससे पूर्व यह प्रश्न जो आपसे कल पूछा गया था, प्रश्न है कि पार्सेल द्वीप समूह तथा स्प्रेटली द्वीप समूह निम्न में से किस क्षेत्र में स्थित है? तो इसका सही जवाब है दक्षिणी चीन सागर। यह जो पार्सेल द्वीप समूह है यह चीन और वियतनाम के बीच में विवाद का कारण है, जबकि स्प्रेटली द्वीप समूह चीन, ताइवान, मलेशिया, फिलीपींस, वियतनाम और ब्रुनेई के बीच विवाद का कारण है। और चित्र में मौजूद जो ये लाल रेखाएं दिखने को मिल रही हैं, तो यह जो लाल रेखाएं हैं इसका नाम है नाइन डैश लाइन। इसके अलावा इसे टेन डैश लाइन या इलेवन डैश लाइन भी कहते हैं, और ये रेखाएं हैं चाइनाज क्लेम्ड टेरिटोरियल वाटर्स। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने आज के पहले संपादकीय की ओर, और यह जो संपादकीय है इसका शीर्षक है pandemic peak on finance ministry report, जिसका आधार है कोविड नाइनटीन संक्रमण प्रसार पर वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किया गया हालिया रिपोर्ट। यह जो रिपोर्ट है इसका आधार है सत्रह से तीस सितंबर के बीच में कोरोना से संक्रमित लोगों की संख्या। यह रिपोर्ट कहती है कि पॉजिटिव मामलों की अगर बात की जाए तो सात दिवसीय जो औसत मान है उसमें प्रतिदिन के हिसाब से कोरोना से संक्रमित लोगों की संख्या में गिरावट देखी गई है, और यह जो गिरावट है वह कितनी है, तिरानवे हजार से तिरासी हजार के बीच। वहीं अगर परीक्षण की बात की जाए तो सात दिवसीय औसत के आधार पर प्रतिदिन परीक्षण जो है उसकी संख्या बढ़ी है और वह एक लाख पंद्रह हजार से बढ़कर कितनी हुई है, एक लाख चौबीस हजार।
तो वित्त मंत्रालय के द्वारा कोविड 19 संक्रमण प्रसार से संबंधित जो रिपोर्ट जारी की गई उसके अनुसार पॉजिटिव मामलों की संख्या क्या हो रही है, घट रही है, जबकि परीक्षण से संबंधित अगर मामलों की बात की जाए तो क्या हो रही है, वह संख्या बढ़ रही है। तो यह एक अच्छा संकेत है। तो मतलब ये कि अखिल भारतीय स्तर पर पॉजिटिव मामलों में कमी आ रही है। इसका मतलब यहां पर यह है कि आर्थिक सुधार या आर्थिक क्रियाकलाप जो है उसमें अब आगे बढ़ा जा सकता है। मतलब यह जो संख्या है, यह संख्या यह संकेत दे रहा है कि अब आर्थिक क्रियाकलाप या आर्थिक गतिविधियों में तेजी और लाई जा सकती है। और सितंबर महीनों से प्राप्त यह जो संख्या है वह आर्थिक क्रियाकलाप को और बढ़ाने के लिए एक सकारात्मक संकेत दे रहा है और इसके सकारात्मक परिणाम भविष्य में मिल सकते हैं। अब अगर हम बात करें आईसीएमआर के द्वारा जारी किए गए सर्वे की, तो आईसीएमआर ने अपने दूसरे अखिल भारतीय सीरोलॉजी सर्वे में, जो कि पिछले सप्ताह ही उसे जारी किया गया, उसमें यह बात आईसीएमआर ने कही है क्या कि भारतीय मतलब केवल सात प्रतिशत भारतीय ही अभी तक कोरोना वायरस के संपर्क में आए हैं। वहीं स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसी सर्वे की आधार पर, मतलब यह जो सर्वे जारी किया है आईसीएमआर ने, तो इसी सर्वे के आधार पर स्वास्थ्य मंत्रालय ने यह बात कही है कि भारतीय अभी भी सामुदायिक प्रतिरक्षा से काफी दूर हैं। तो सामुदायिक प्रतिरक्षा का मतलब यहां पर क्या हुआ है? तो सामुदायिक प्रतिरक्षा का मतलब है कि यह संक्रमित बीमारी से अप्रत्यक्ष, संक्रमित बीमारी से अप्रत्यक्ष बचाव का एक प्रकार है। इसका मतलब यहां पर यह है कि जो जनसंख्या है उस जनसंख्या का एक भाग, चाहे टीकाकरण हो या पूर्व के संक्रमण के कारण, वह बीमारी के प्रति प्रतिरक्षा को प्राप्त कर लेता है। तो स्वास्थ्य मंत्रालय ने आईसीएमआर के द्वारा यह जो अखिल भारतीय सीरोलॉजी सर्वे जो किया गया है, उसी सर्वे के आधार पर यह बात कही है कि जो भारतीय हैं वह सामुदायिक प्रतिरक्षा से अभी भी दूर है। तो यह जो चौदह दिनों के आधार पर, मतलब यह सत्रह से तीस सितंबर के बीच जो आंकड़े इकट्ठा किए हैं और उन आंकड़ों के आधार पर जो वित्त मंत्रालय ने जो अपनी रिपोर्ट जारी की है, तो यह जो चौदह दिनों के आंकड़े हैं जिसमें कि नब्बे हजार से यह जो संख्या संक्रमित लोगों की संख्या घटकर पचहत्तर हजार पर आई है, तो प्रतिदिन का यह जो मामला है जिसमें गिरावट देखी जा रही है, तो यह स्वागत योग्य है। लेकिन ये जो आंकड़े हैं ये काफी भ्रामक हैं। वह क्यों, उसका कारण देखें। कारण यहां पर यह है कि अगर हम अमेरिका की बात करें तो वहां पर प्रतिदिन मामला देखें क्या था कि जुलाई में वह था सत्तर हजार, जो सितंबर में गिरा और वो कहां पर पहुंचा चौबीस हजार। मतलब संक्रमित लोगों की संख्या जो जुलाई में सत्तर हजार थी वह सितंबर में घटकर कहां पर पहुंची, कहां पर पहुंची घटकर चौबीस हजार पर।
और इस सप्ताह अगर हम आंकड़ों की बात करें तो फिर यह कहां पर पहुंच चुका है, संक्रमित व्यक्तियों की संख्या पहुंच गई है पचास हजार पर। मतलब हम क्या देख रहे हैं कि संख्या घटी है लेकिन उसके बाद फिर संख्या बढ़ रही है। फिर आगे एडिटोरियल में यह बात कही जा रही है कि भारत में पॉजिटिव मामलों की अगर हम बात करें तो 23 सितंबर में यह कितना था, 8.52%, जिसमें गिरावट हुई 4 अक्टूबर को कितना, 8.29%। तो चलिए, यह जो गिरावट है यह अच्छा संकेत है, यह सुधार का संकेत है, परंतु डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो मानक तय किए गए हैं संक्रमित लोगों की संख्या के प्रतिशत संबंधी, वह 5% से नीचे है। इसका मतलब यह है कि भले ही 8.52% से गिरकर 8.29% पर यह संख्या आई है, लेकिन यह अभी भी 5% से नीचे की संख्या से काफी दूर है। अब यहां पर एक महत्वपूर्ण बात यह है कि कोविड नाइनटीन संक्रमण प्रसार से संबंधित यह जो भविष्यवाणियां की जा रही है, इसमें कोरोना वायरस की प्रकृति को तो शामिल ही नहीं किया जा रहा है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि प्रारंभ में क्या बात कही जा रही थी? प्रारंभ में यह बात कही जा रही थी, मतलब जब कोरोना महामारी का प्रसार प्रारंभ हुआ था, जब ये पहली बार लोग इसके संपर्क में आए थे, तो उसमें यह बात कही जा रही थी कि जैसे ही मौसम परिवर्तित होगा वैसे ही जो कोरोना वायरस है, इस कोरोना वायरस का जो प्रभाव है वो क्या होगा, कम होता चला जाएगा। तो इसका मतलब यहां पर है कि संक्रमित लोगों की संख्या काफी कम हो जाएगी, लेकिन यह नहीं हुआ। उसके अलावा क्या व्यवहार की, उसके अलावा क्या चीजें शामिल की गई, तो लोगों का जो व्यवहार है, मतलब व्यवहार में परिवर्तन, व्यवहार का परिवर्तन मतलब यहां पर क्या है कि जैसे मास्क लगाना बाहर जाने पर, उसके अलावा बाहर से अगर आप आते हो तो फिर आप हाथ को धोते हैं, तो इन व्यवहार परिवर्तनों के द्वारा और लॉकडाउन लगाने से भी क्या होगा कि कोरोना जो वायरस है उसके प्रसार पर रोक लगेगी। लेकिन इस तरह के जितने भी प्रयास किए गए उन सब के परिणाम अभी तक असफल रहे हैं। तो जब संपूर्ण लॉकडाउन लगाने पर भी कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने में सफलता नहीं मिली, तब सार्वजनिक परिवहन को प्रारंभ करना, धार्मिक सम्मेलनों की अनुमति देना, शैक्षणिक संस्थानों और मॉल को खोलने की अनुमति देना, तो यह जो अनुमतियां दी जा रही है, तो इससे यह संभावना बढ़ रही है कि वायरस जो संक्रमण है वह संक्रमण अपने नए स्तर पर पहुंचेगा। और एक बात यह भी कि यह जो बार-बार यह बात कही जा रही है कि संक्रमण अपने उच्च स्तर पर पहुंच चुका है, अब यह उससे नीचे जाएगा, तो मतलब यहां पर यह है कि आखिर यह आधार क्या है उच्च स्तर को तय करने का? क्यों? क्योंकि यह जो संक्रमण संक्रमित लोगों की संख्या जो होती है वो अपने उच्च स्तर पर पहुंचती है, फिर वह नीचे की ओर जाती है, तो यह तो निर्भर करता है जांच की संख्या पर। तो मतलब यहां पर यह है कि अगर जांच कम की जाएगी तो मामले घटेंगे, और अगर जांच जो है वो पहले की तुलना में अगर उसमें तेजी आएगी तो मामले क्या हो जाएंगे, फिर बढ़ जाएंगे। तो मतलब ये कि ये बार-बार जो ये बात कही जा रही है कि पीक पर पहुंच चुका है, उससे नीचे आएगा, तो उस पे हम निश्चित रूप से नहीं कह सकते हैं कि वह उच्च स्तर संक्रमित लोगों की क्या हो सकती है किसी भी देश में या वैश्विक स्तर पे। हाँ, यह बात सही है कि लॉकडाउन के कारण अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई है। यह सही है कि लॉकडाउन के कारण आर्थिक क्रियाकलाप काफी धीमी हुई है और यह जो आर्थिक क्रियाकलाप में धीमापन देखा गया है उसका असर यह हुआ कि जो जीडीपी है उसमें नकारात्मक रूप से गिरावट आई है और जीडीपी में नकारात्मक रूप से यह गिरावट वित्त मंत्रालय के लिए एक चिंताजनक स्थिति है। इसीलिए ऐसा लग रहा है कि वित्त मंत्रालय इस रिपोर्ट के आधार पर अनलॉक की प्रक्रिया को और तेज से तेज करना चाहती है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। लेकिन यहां पर यह भी सच है कि जैसे एपिडेमियोलॉजिस्ट मतलब ये कि महामारी विशेषज्ञ जैसे जीडीपी की भविष्यवाणी नहीं कर सकते, वैसे ही वित्त मंत्रालय भी कोरोना महामारी के प्रसार संक्रमण की भविष्यवाणी नहीं कर सकते। तो अब यहां पर आवश्यकता किस बात की है? आवश्यकता इस बात की है कि आर्थिक गति में वृद्धि के साथ-साथ महामारी प्रसार पर नियंत्रण एवं उसमें कमी के मध्य बेहतर संतुलन स्थापित करने की, क्योंकि दोनों चीजें आवश्यक है। जहां आर्थिक गति को बढ़ाने की आवश्यकता है, वहां यह भी आवश्यक है कि महामारी का प्रसार अब ज्यादा से ज्यादा ना हो। तो इस प्रकार जो पहला संपादकीय है वह संपादकीय वित्त मंत्रालय के द्वारा जो हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है कोरोना महामारी से संक्रमित लोगों की संख्या, तो उस पर यह आधारित है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर। यह है हमारा दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है GST not just a federal dispute और इसका आधार है जीएसटी परिषद की बैठक। इस एडिटोरियल पर जाने से पहले जरा हम कुछ अवधारणाओं पर गौर करते हैं। ये जो अवधारणाएं हैं जरा उस पर गौर कीजिए। सबसे पहली बात हम करते हैं जीएसटी परिषद की। तो जो जीएसटी परिषद है यह अनुच्छेद, संविधान के अनुच्छेद 279 ए के अंतर्गत इसका उल्लेख किया गया है। मतलब ये कि राष्ट्रपति को यह शक्ति दी गई है कि वह जीएसटी परिषद का गठन करें। जीएसटी परिषद की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? वित्त मंत्री के द्वारा की जाती है। जबकि राजस्व व वित्त प्रभार के संघीय राज्य मंत्री भी इसके सदस्य होते हैं। उसके अलावा राज्य सरकार द्वारा मनोनीत मंत्री भी जीएसटी परिषद के सदस्य होते हैं।
जो GST परिषद की बैठक होती है उस बैठक को प्रारंभ करने के लिए यह आवश्यक है कि कुल सदस्यों के 50% की उसमें उपस्थिति हो और उसमें जो भी निर्णय लिए जाते हैं उसमें तीन चौथाई जो मतदान है वह आवश्यक है किसी भी विषय को पारित करने के लिए। तो यह बात हमने की GST परिषद की। अब हम बात करते हैं किसकी, GST compensation to states bill 2017। देखिए GST कंपनसेशन जो है क्षतिपूर्ति है, तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि 1 जुलाई 2017 से GST को लागू किया गया। 1 जुलाई 2017 से पहले जो व्यवस्था थी उस व्यवस्था के अंतर्गत अप्रत्यक्ष कर से राज्य को राजस्व की प्राप्ति होती थी। तो अब GST compensation to states bill 2017 के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया कि 1 जुलाई 2017 से पहले अप्रत्यक्ष कर से राज्य को जितने राजस्व की प्राप्ति हो रही थी, 1 जुलाई 2017 के बाद अगर उससे कम राजस्व की प्राप्ति राज्यों को होगी तो यह जितना अंतर होगा इस अंतर को पूरा किया जाएगा किसके द्वारा, GST कंपनसेशन फंड के द्वारा। ठीक है, और उसी के लिए GST compensation to states bill 2017 को प्रस्तुत किया गया। अब इसके लिए कंपनसेशन सेस लाया गया और यह जो GST compensation to states bill 2017 है, मतलब राज्यों के राजस्व की कमी की क्षतिपूर्ति की जो बात 2017 में की गई थी, तो वह कब तक, जून 2022 तक। ठीक है, यह हमने देख लिया GST compensation to states bill 2017। अब एक नजर डाल लेते हैं सेस पर। आखिर यह सेस है क्या? सेस या उपकर, यह दोनों पर लगता है, मतलब प्रत्यक्ष कर पर भी लगता है और अप्रत्यक्ष कर पर भी लगता है। और जो सेस होता है यह विशिष्ट उद्देश्य के लिए लगाया जाता है, जैसे शिक्षा उपकर, और सेस कर पर कर होता है। इसका मतलब क्या हो गया, तो मान लीजिए कि 100 रुपए की अगर आमदनी पर 10% टैक्स लग रहा हो तो फिर जो टैक्सेबल अमाउंट है वह कितना हुआ, 10 रुपए। और फिर यह मान लीजिए कि 10% सेस लगाने का भी अगर प्रावधान हो तो यह जो सेस है वह किस पर लगेगा, इस 10 रुपए पर लगेगा। तो मतलब क्या होगा, 10 रुपए का 10%, तो कितना हुआ सेस की राशि, 1 रुपए। तो टोटल टैक्सेबल अमाउंट कितना हुआ, 11 रुपए। इन अवधारणाओं को इसलिए समझने की आवश्यकता है क्योंकि अब जब हम संपादकीय पर विचार करेंगे तो ये सारी शब्दावलियां वहां पर उपस्थित होंगी। तो चलिए यहां पर हम ये देखते हैं कि जो GST not just a federal dispute है, तो उसका आधार क्या है? उसका आधार है GST परिषद की बैठक। यह जो बैठक हुई है, इस बैठक में ध्यान दीजिएगा, GST संग्रह से संबंधित जो राज्य की क्षतिपूर्ति संबंधित जो विवाद है, हमने देख लिया क्षतिपूर्ति क्या है, तो क्षतिपूर्ति संबंधित जो विवाद है उसका समाधान नहीं निकला और समाधान निकले इसके लिए 12 अक्टूबर को फिर से विचार विमर्श किया जाएगा, मतलब फिर से जीएसटी काउंसिल की बैठक होगी। उसके अलावा जो जीएसटी कंपनसेशन सेस लगाकर जो भी राजस्व प्राप्त किए गए हैं, तो यह जो क्षतिपूर्ति उपकर है वो कितनी है, बीस हजार जो करोड़ रुपए है वो राज्यों को वितरित करने का निर्णय लिया गया है जीएसटी परिषद की बैठक में। उसके अलावा जो सीमा जून 2022 तक थी, किसकी, जीएसटी क्षतिपूर्ति की, तो उसके विस्तार की भी बात इसमें की गई है। मतलब ये कि यह जो क्षतिपूर्ति उपकर है वह जून 2022 के बाद भी जारी रहेगी। अब यहां महत्वपूर्ण यह है कि क्षतिपूर्ति संबंधी यह जो विवाद है केंद्र और राज्य के बीच में, तो ऐसा लगता है कि केंद्र, केंद्र और राज्य के बीच में यह जो क्षतिपूर्ति संबंधी विवाद है उसे मात्र राजस्व वितरण की समस्या मान रही है। केंद्र यह बात नहीं समझ रही है कि कोविड 19 महामारी के कारण जो अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई है, जो आर्थिक गति धीमी हुई है, यह जो क्षतिपूर्ति संबंधी विवाद है वह उससे भी संबंधित है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि अगर केवल सामान्य वर्ष की बात करें, मतलब बिना किसी उथल-पुथल के, क्योंकि अब जो चालू वित्तीय वर्ष है 2020-21, यह काफी उथल-पुथल वाला वर्ष है, तो अगर हम सामान्य वर्ष की बात करें तो राज्य, मतलब सभी राज्यों को अगर मिला दिया जाए तो सामूहिक रूप से जो राज्य है वह केंद्र से ज्यादा व्यय करते हैं और ये जीडीपी का 10% तक होता है, मतलब जीडीपी के 10% तक ज्यादा व्यय करते हैं कौन? सामूहिक रूप से सभी राज्य केंद्र की तुलना में। अब यहां पर यह है कि अगर राज्य के राजस्व में कमी आएगी तो इसका अर्थ है कि अर्थव्यवस्था की गति प्रभावित होगी, अर्थव्यवस्था की गति धीमी होगी। वर्तमान समय में निजी क्षेत्र के लिए सबसे बड़ा प्रश्न है खुद को बनाए रखना, और जिस एनिमल स्पिरिट की बात कही जा रही है तो इस एनिमल स्पिरिट को भी अपने बल पर ही बनाए रखना है निजी क्षेत्र को। क्या होता है एनिमल स्पिरिट? तो एनिमल स्पिरिट की अवधारणा दी है ब्रिटिश अर्थशास्त्री कीन्स ने, जिसके अनुसार दोनों, दोनों का मतलब यहां पर है कि उद्यमी और उपभोक्ता, वो आर्थिक गतिविधियों को क्या करेंगे, बढ़ा देंगे। वो कैसे? तो जो उद्यमी है वो ज्यादा से ज्यादा निवेश करके और जो उपभोक्ता है वह ज्यादा से ज्यादा उपभोग करके। तो इससे होगा क्या? इससे यह होगा कि मांग और पूर्ति, ये जो दोनों पक्ष हैं उसमें सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। तो इस स्थिति में आवश्यकता किस बात की है? इस स्थिति में आवश्यकता है सार्वजनिक व्यय को बढ़ाने की। और केंद्र और राज्य के बीच में यह जो क्षतिपूर्ति संबंधी विवाद है, तो यह जो विवाद है, यह विवाद अर्थव्यवस्था की गति को बढ़ाने के लिए जिस स्रोत की आवश्यकता है, उन स्रोतों से वंचित हो जाएगा। कौन? अर्थव्यवस्था और अर्थव्यवस्था को बढ़ाने के लिए जो महत्वपूर्ण आवश्यक कारक होते हैं वो। अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि क्षतिपूर्ति संबंधी यह विवाद, मतलब जीएसटी कंपनसेशन संबंधित यह जो डिस्प्यूट है, केंद्र और राज्य के बीच में यह जीएसटी के वैधानिक प्रवृत्ति के एकदम से विपरीत है और सहकारी संघवाद की जिस भावना की बात कही जा रही है उस भावना के अनुकूल नहीं है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि जब जीएसटी संबंधी विधेयक को संसद में लाया गया था और जब उसे पारित कराया जा रहा था तो संसद में तत्कालीन वित्त मंत्री जो थे उन्होंने यह वादा किया था कि जीएसटी के लागू होने के बाद राज्यों को जो राजस्व में कमी आएगी उसकी क्षतिपूर्ति की जाएगी। किसके द्वारा? केंद्र के द्वारा। चलिए, यह सही है कि महामारी के इस दौर में केंद्र की आय में कमी आई है, तो एक तो आय हमें दिख रही है किस संदर्भ में? जीएसटी के संग्रह के संदर्भ में, ठीक है। उसके अलावा जो आर्थिक गतिविधियां एकदम से धीमी हो गई हैं तो उससे आयकर में भी कमी आएगी, उससे निगम कर में भी कमी आएगी। तो कुल मिलाकर यहां पर यह है कि केंद्र की आय में कमी देखी जा रही है। लेकिन यहां पर यह बात भी उल्लेखनीय है कि अगर जीएसटी संग्रह में कमी आ रही है तो राज्य की आय में भी कमी आएगी। अगर आयकर और निगम कर में कमी देखी जा रही है तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि केंद्र के द्वारा राज्यों को जो राजस्व का हस्तांतरण किया जाता है तो वह पिछले वर्ष की तुलना में क्या होगा, उसमें गिरावट देखी जाएगी। तो कुल मिलाकर राज्यों की आय में भी काफी गिरावट होगी। और इस स्थिति में केंद्र के द्वारा राज्य को क्या सुझाव दिया जा रहा है? राज्य को यह सुझाव दिया जा रहा है कि जो राजस्व की कमी है उस कमी को आप पूरा कीजिए। किसके, कैसे? तो आरबीआई से ऋण लेकर, और उसमें केंद्र उनकी मदद करेगा। तो काफी हद तक केंद्र क्या कर रहा है, वह अपने उत्तरदायित्व से पलड़ा झाड़ रहा है। तो यह सहकारी संघवाद पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है। तो आवश्यकता यहां पर इस बात की है कि यह जो क्षतिपूर्ति संबंधी विवाद है, इस क्षतिपूर्ति संबंधी विवाद को केंद्र एवं राज्य दोनों मिलकर इसे दूर करें, क्योंकि अर्थव्यवस्था की गति काफी धीमी है और अगर इस गति को बढ़ाना है तो केंद्र और राज्य दोनों मिलकर कार्य करें और इसमें किसी प्रकार के विवाद की स्थिति ना रखें। तो आज हमने दो संपादकीय पर हमने विस्तार पूर्वक चर्चा की है। अब एक नजर आज के इस प्रश्न पर। प्रश्न है कि निम्न करों पर विचार करें। पहला विक्रय कर, दूसरा मूल्यवर्धन कर, तीसरा सेवा कर और चौथा वस्तु सेवा कर। उपयुक्त में से अप्रत्यक्ष कर है। ऑप्शन ए पहला दूसरा, ऑप्शन बी तीसरा चौथा, ऑप्शन सी पहला चौथा, ऑप्शन डी सभी चारों। तो कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही एडिटोरियल से संबंधित इस संपादकीय को यहीं समाप्त करते हैं, इसे यहीं हम विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.